हेलो दोस्तों, आप सभी से बात करेंगे यहाँ पर डिक्सन टेक्नोलॉजी के बारे में। इस कंपनी में एक यहाँ पर धमाकेदार ब्रेकिंग न्यूज आ चुकी है, उस रिलेटेड डिस्कस करेंगे, जो आपको काफी बड़ा बदलाव इस कंपनी के अंदर भी और यहाँ पर इस कंपनी पर भी आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर देखिए, जिनके पास है क्वांटिटी अवेलेबल डिक्सन टेक्नोलॉजी की, या यहाँ पर जो लोग इंटरेस्ट दिखाना चाहते हैं फ्रेश एंट्री का, वो सभी यहाँ पर पॉइंट को अंडरस्टैंडिंग करना दोस्तों कि इतने बड़े म्यूचुअल फंड का इस कंपनी पर इतना ज़्यादा ट्रस्ट क्यों बढ़ रहा है, कंपनी में ऐसा क्या दिखाई दे रहा है उनको, और यहाँ पर हमें भी क्या दिखाई देता है वो भी यहाँ पर हम देखेंगे। क्या होता है, हमारा ऑब्जर्वेशन जैसा रहेगा उस तरीके से हम डिसीजन ले सकते हैं किसी भी कंपनी में। और मैं आपको कुछ पॉइंट यहाँ पर ऐसे रख देता हूँ आपके आगे, आप उसको देखकर समझ सकते हैं कि इस कंपनी में आपके लिए क्या है और आपको क्या करना चाहिए। देखना यहाँ पर ज़रूर अंडरस्टैंडिंग करना और यहाँ पर देन यहाँ पर आप डिसीजन ले सकते हैं। देखिए यहाँ पर आज जो तेज़ी आई उसके पीछे भी जो न्यूज़ है उसका ही इम्पैक्ट रहा है। और लोग देखिए कब कंपनी में निवेश करते हैं, जब कोई न्यूज़ आती है और तब तेज़ी देखने को मिलती है। बट हम जैसे लंबे समय के जो निवेशक है लॉन्ग टर्म के, तो हमें यहाँ पर एक बात पता है कि हम टेम्पररी बेसिस के तेज़ी पर तो ज़्यादा यहाँ पर भरोसा नहीं करते, बट लॉन्ग टर्म में हमें पता है कि ये जो तेज़ी रहती है वो कंटिन्यू अप ट्रेंड में ही देखने को मिलती है। तो इसलिए आप यहाँ पर एक बात को याद रखना कि आपने डिक्सन में निवेश किया है तो एक बात आप ज़रूर समझकर और सोचकर चलना कि लॉन्ग टर्म के भरोसे ही आपने इसमें रहना चाहिए। टेम्पररी बेसिस पर फ्लक्चुएशन होते रहते हैं और आपको यहाँ पर बहुत बार देखने को मिलेगा कि स्टॉक यहाँ पर तेज़ी कम गिरावट ज़्यादा दिखाते हैं और ये थोड़े समय के लिए चलते रहता है। जैसे आप रोज़ रोज़ देखेंगे बोल तो यहाँ पर परफॉर्मेंस तो आपको ऐसा देखने को मिलेगा, बट लंबे समय में आप यहाँ पर चार्ट पैटर्न देखिए तो आपको कुछ अलग ही नज़रिया यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो यही चीज़ होती है देखिए आपके यहाँ पर नज़रिए की, आप कौन से टाइप से इस कंपनी को देखते हैं शॉर्ट टर्म के हिसाब से, तो आपको ऐसा ही देखने को मिलेगा कि ये स्टॉक तो पूरा डाउन ट्रेंड है और एक साल से देखे तो आपको नज़र भी आ जाएगा कि ये कुछ रिटर्न में नहीं है। बिल्कुल सही बात है, रिटर्न में तो नहीं है, बट अब रिटर्न में आएगा ज़रूर। तो उसके पीछे कुछ रीज़न है और यहाँ पर काफ़ी कुछ एनालिसिस के रिपोर्ट्स भी। तो देखिए यहाँ पर जो न्यूज़ है उसको हम पहले ऑब्जर्व करते हैं, बाद में कुछ बाकी की चीज़ें भी देख लेते हैं। Fund picks Nippon India small cap fund is the long term out performers. देखिए यहाँ पर कुछ ऐसे स्टॉक है जो लॉन्ग टर्म के लिए भी परफॉर्म करने का तो वेटेज रखते ही है, कुछ ऐसे भी स्टॉक है जो आउट परफॉर्म भी कर रहे हैं। अभी देखिए इसमें मैं आपको कुछ ऐसे स्टॉक जो बता रहा हूँ जो ये जो फंड है उसको लंबे समय के लिए कंटिन्यू जो यहाँ पर चला रहे हैं और उसमें वेटेज अच्छा दे रहे हैं, और जिसका हम यहाँ पर पूरी तरीके से जो डिटेल्स देख रहे हैं उसी कंपनी ने काफ़ी अच्छा वेटेज इनके फंड को दिया है, जिसका नाम डिक्सन टेक्नोलॉजी है। आप देख सकते हैं इनके यहाँ पर फंड का डिटेल है, फंड का जो रिटर्न है एक साल में कितना मिलता है, दो साल में कैसा परफॉर्मेंस है, ये सभी इनके फंड के बारे में डिटेल है। बट हमारे जो ऑब्जर्वेशन वाली बात है तो यहाँ पर आप देखिए फंड लुक जो यहाँ पर है करीब आपको बता दूं 270 स्टॉक है। इसमें से यहाँ पर उन्होंने अलग-अलग स्टॉक होल्ड किए, तीन साल पाँच साल इनका अलग-अलग जो यहाँ पर आपको बता दूं डेट होता है, जैसे कि इनका रिटर्न कमा कर देने का म्यूचुअल फंड वालों का अलग-अलग यहाँ पर सब परफॉर्मेंस रहता है। बट देखिए उन्होंने जो ड्यूरेबल, जो कंज्यूमर ड्यूरेबल जो प्रोडक्ट होते हैं उसमें सेवन परसेंट के करीब का माल उठाया है। बोले तो यहाँ पर जो भी वाइट गुड्स होते हैं, देखिए फ्रिज, यहाँ पर आप एसी देखेंगे, वो जो बनाने वाली कंपनी है उनमें इनका सेवन परसेंट है। तो आपको पता है कि वाइट गुड के अंदर कौन सी कंपनी आती है। तो देखिए इसमें उन्होंने यहाँ पर बताया कि उन्होंने जो निवेश किया है, खास कर कर यहाँ पर आप देख सकते हैं डिक्सन टेक्नोलॉजी है, नवीन फ्लोरिन है, यहाँ पर आप देखेंगे तो दीपक नाइट्रेट देखने को मिलेगा, और यहाँ पर जो काफ़ी कुछ अलग-अलग कंपनियों के नाम है। बट इम्पोर्टेंट बात क्या है देखिए कि डिक्सन टेक्नोलॉजी है, और उन्होंने यहाँ पर ये नाम बताते ही बाद में क्या बताया देखिए, have been the major contribution to the fund performing where also, यहाँ पर जो कंस्टेंटली यहाँ पर उन्होंने बताया हेल्ड। तो आप समझ रहे हैं ये वर्ड्स क्या बताते हैं कि ये कंटिन्यू जो इनका फंड है उसको वेटेज तो दे ही रहा है, और साथ ही आप यहाँ पर देखेंगे तो आपको और भी कुछ इंटरेस्टिंग डाटा देखने को मिलेगा कि इस कंपनी में काफ़ी अच्छा वेटेज है, इसलिए तो बड़े निवेशक इसमें इंक्लूड है। आप यहाँ पर पूरे जो म्यूचुअल फंड है उनकी लिस्ट देख सकते हैं, कितने सारे म्यूचुअल फंड है यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। ये डिटेल्स है देखिए म्यूचुअल फंड्स के, और आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं किसके पास कितनी क्वांटिटी है। देखिए निपोलो विजन फंड उनके पास अभी फिलहाल यहाँ पर क्वांटिटी चेक कर सकते हैं आप, और साथ ही प्राइस वेरियस टाइप का है। देखिए निपोलोज विजन फंड डायरेक्ट डी जी यहाँ पर आपको नजर आएंगे। निपोलो यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं। ये स्मॉल कैप के बारे में जो मैं कह रहा हूँ ना, अभी जो प्रूफ मैं आपको दिखा रहा हूँ, जो लोग सुनते होंगे समझते होंगे उनको पता चलता होगा। ये देखिए उनके पास 1.35% स्टेक है, जो आप यहाँ पर हम देख रहे थे कि स्मॉल कैप के बारे में। और भी यहाँ पर उनके निपोलो इस कंपनी का अच्छा ही निवेश है, देखिए और भी देखने को मिलेगा। ये देखिए आप देख सकते हैं अलग-अलग कंपनियों का काफ़ी अच्छा स्टेक है और उन्होंने बहुत अच्छा वेटेज इस कंपनी में दिया है पैसा लगाने के लिए। और बहुत अच्छी बात होती है देखिए कि बड़े निवेशक, बड़े यहाँ पर फंड वगैरह आते हैं तो उनको ट्रस्ट होता है और उनको कमाई कर कर देना है लोगों को, इसलिए वो अच्छे कंपनी में ही रहते हैं। और आप जैसे कि इसके बैलेंस शीट के बारे में देखें तो आपको यहाँ पर नजर आएगा कि डिक्सन टेक्नोलॉजी की बैलेंस शीट काफ़ी अच्छी तरीके से स्ट्रांग परफॉर्मेंस वाली दिखाई देती है। एक तो इस कंपनी के बैलेंस शीट में रिजर्व वगैरह सब कुछ अच्छा है और आपने यहाँ पर देखा भी होगा, शायद मुझे लगता है कि आपने बहुत बार ऑब्जर्वेशन भी किया होगा। अब जैसे हम शेयर होल्डिंग की तो बात बार बार करते रहते हैं, बट थोड़ा इसका जो परफॉर्मेंस है जो यहाँ पर इम्पोर्टेंट रहता है कि कंपनी के जो प्रॉफिट और लॉस अकाउंट का जो प्रॉफिट पूरी तरीके से ईयरली बेसिस पर कैसा है उसको देख ले तो हमें पता चलता है। ये देख लीजिए यहाँ पर कंपनी का प्रॉफिट कैसा है, ये ईयरली चेंजेस जो है ना वो देखना ज़रूरी है। ये 2012 से मैं आपको नेट प्रॉफिट दिखा रहा हूँ और आप इस कॉलम पर थोड़ा ज़्यादा फोकस कीजिए जो मैं आपको प्रेजेंट कर रहा हूँ। पहले माइनस सेवन करोड़, बाद में फाइव करोड़, बाद में से फोर्टीन, फिर ट्वेल्व, फिर फोर्टी थ्री, फिर forty eight, sixty one, sixty three, one hundred twenty, one hundred sixty and one hundred ninety. तो आपने ऑब्जर्व क्या किया कि कंपनी के अंदर जो प्रॉफिट की ग्रोथ है वो कंटिन्यूटी वाली है, बोल तो कंटिन्यू ग्रोथ है। और यहाँ पर हमें पूरी तरीके से कंपनी शो कर रही है कि इसके अंदर जो कमाई है वो कंपनी तरफ से हो रही है। और ईयरली बेसिस का डाटा चेक करेंगे तो कंपनी बहुत अच्छा परफॉर्म कर रही है। आप यहाँ पर क्वार्टरली देखेंगे थोड़े माइनर चेंजेस ज़रूर है, कौन सा क्वार्टर जो यहाँ पर होता है कभी ज़्यादा कभी कम परफॉर्म करता है, बट लॉन्ग टर्म में ईयरली परफॉर्मेंस ठीक ठाक तरीके से ज़रूर है। तो आई होप दोस्तों आप इसमें सोच सकते हैं। मुझे लगता है कि आप लंबे समय का दाव लगा रहे हैं तो आप इसमें ज़रूर रह सकते हैं। Thank you so much.